प्रेडमी नोट 10 प्रो मैक से काफी अच्छा डिवाइस देखने में लग रहा है इस पर मैंने अल्रेडी पपजी रिवीव और इसके अन्बॉक्सिंग डाल दिया तो आप ज़रूर से उस वीडियो को देख लीजिए आपको काफी सारी इंफॉर्मेशन वहीं से मिल जाएग तो फिर चलिए वीडियो को शुरू करते हैं इस फोंग की जो मेजर हाइलाइट है वो है इसका सूपर एमॉलेट 120 हर्स डिस्पले जिसकी वज़े से जो सॉफ्ट एर है वह हमें काफी ज्यादा स्मूथ फील होता है योई अनिमिशन से हमें काफी अच्छी देखने को मिल बात करने फाइली फीचर की तो वह में मिल जाता है वाइडवाइन एलवन का सपोर्ट इसका मतलब यह है कि आप सारे स्ट्रीमिंग प्लेटफर्म से एच्टी में स्ट्रीम कर पाएंगे दूसरे फीचर की तो हमें इसमें घीक Feels एपी फुल सपोर्ट मिल जाता है इसमें अप्डेट से अलग होता है और मोस्त यूजर्स इसको एग्णोर कर देते हैं जैसे कि अब देख सते हैं कि मेरे फोन पे भी अप्डेट आया हुआ है और रिस्टार्ट करने को कह रहा है जिसको मैं बात में करने वाला हूं तो अब जुरूर से अपने फोन में भी यह मनें बात लिए च्कति सब्सक्रारण है फिर रहुप करें जबात पको 52 चीज़ें मैं को चीजा के वेक्सें फिरव दोवेडियर्स की तो उस सकता है जिसको मैंने ऊटिमाटिक सेलिके वह है इसका नोटिकेशन एंग करें0 इसमें हम जो notification shade है उसका style change कर सकते हैं मैंने इसमें android किया हुआ है जिसमें जो notification से हैं वो थोड़े से minimize जाते हैं जबकि हमाई वाले में थोड़े से बढ़े आते हैं इतना ही इसमें फरक है फिर हमें इसमें स्टाइल के नाम से option मिलता है तो पहले जो ट्रेडिशनल नोटिफिकेशन बार था हमें इसमें वो तो मिलता ही है साथ में अब हमें नया iOS स्टाइल भी मिल जाता है जिसमें हमें टॉप राइट से स्वाइब करने पर से चंट्रोल सेंटर मिलेगा और जो टॉप लेफ्ट हमांसे स्वाइब करने से नोटिफिकेशन सुनेंगे से इसम इस की तरह है फिर हमें स्टेटस बार में कनेक्शन स्पीड शो करने का option मिल जाता है इसमें को भी आप्शन मिल जाता है और लास्ट में हाइड नॉज का भ ग्लोबल आइकन अनिमेशन जो कि हमने अनेबल की हुई है उसके बाद हमें इसमें ब्लर अप प्रिव्यू भी मिल जाते हैं कि हम अगर किसी भी आप का ब्लर अप प्रिव्यू करेंगे तो रिसेंट टैब में ब्लर हो जाएगी और उसकी जो इन्फॉमेशन है वह नहीं द इश की रिकॉगनेशन मेथर्ड में हमें अब हमें अगर spann को प्रेश करेंगा उनप इसमें अधरी अब फिचर करनेखर में हम काफी कस्टमाइज कर सकते हैं हम किसी भी जेश्चर पर कोई भी फंक्शन लगा सकते हैं जैसे कि मैंने अभी डबल टैप फिंगर प्रिंट पर कैमरा उपन लगाया है और वो इजली वर्क कर रहा है बात करें नेक्स फीचर की तो वह हमें मिलता है स्पेशल फीचर में सबसे पहला इसमें गेम टर्बो और गेम टर्बो के बारे में मैंने अल्रेडी डीटेल में एक्सप्रेंग क्या है अपने पफजी रीव्यू में तो जरूर से वीडियो देख लीजिए फिर हमें इसमें मि ें इसँ भी मेसिज-जिग आता या तो अप इसको फ्लोटिंग मिडों में यूज कर सकते हैं और कोई भी आप दो है definitely इसको disabled कर दीजिए आपको ads नहीं आएंगे या फिर minimum ads आएंगे फिर इसमें हमें user and diagnostics को option मिलता है इसको भी आप off कर दीजिए अब आपकी जो usage है वो phone track नहीं करेगा फिर बात करें next feature की तो हमें उसके लिए developer options enable करने हैं जिसके लिए हमें about phone में जाके MIUI version पर जाके five to seven times tap करना है यह सब मैंने already किया हुआ है और मेरा developer options already enabled है तो simply हमें developer options में जाके power monitor सर्च करना है वो हमें काफी नीचे मिल जाएगा third last column में around मिल जाएगा और उसमें हमें simply start करना है तो यह basically आपका जो refresh rate resolution CPU temperature और frame rate live fps वो दिखाता था लेकिन इस phone में updates के बाद इसमें हमें live fps देखने को नहीं मिल रहा है बाके सब चीजें फिर भी मिल रहे हैं तो आप अपने cpu की usage और refresh rate को easily track कर सकते हैं इसको नेबल करने के बाद तो यह मुझे इसमें एक hidden feature लगा जो की वर्थ telling है अब बात करें इस वीडियो के last feature की तो वह है इसका recent app menu यह हमें vertical form में मिलता है जो कि हम ही होगा ही के devices में काफी time से मिलता आ रहा है लेकिन यह इतना efficient नहीं है और यूज करने में भी इतना अच्छा नहीं लगता है तो इसको हम चेंज कर सकते हैं home screen settings में जाके arrange item in recent में जाके हमें इसमें horizontal select करना है उसके बाद हमें default Android वाला horizontal layout होता है वो मिल जाएगा जो की काफीज़ता बैटर है पहले वाले उसके बल करने की सिंपल से ट्रिक है कि जैसे कि मैंने अभी वेरिज माइट्रेन अप इंस्टॉल की ती और उसका वह scanning page खुला हुआ है उपर हमें सेटिंग का option मिल जाता है तो सेटिंग में जाके हमें सिंप्ली scan apps from google play store को off करना है और receive recommendations को भी off कर देना है जिससे कोई एड ना है तो जिससे कि मैं अभी कोई भी आप इंस्टॉल करना तो अब मुझे वह पेश देखने को नहीं मिलेगा और एक जो नॉर्मल एंडरेट फोन होता है उसके तरह ही यह फोन भी वर्क करेगा तो अच्छी बात है कि शाओ में जो अपनी पुरानी गलतिया है उनसे सीख रहा है उनको करेट कर रहा है तो लिवलेगें बंद हो गया है तो जो call recording वाली facility होती है वो हमें Google की यूज करना ही पड़ए जिसमें जो computer है वो दोनों पार्टी में अनॉंस करता है कि आपके call रिकॉर्ड हो रहे है इससे जो call वीडियो में करी जाएंगी इस वीडियो में इतना ही दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए प्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर लेजिए मेरे चैनल को और बेल लागन को भी दबा दीजिए आपडेट्स वाने के लिए मैं रेडिमी नोटेन प्रो मैक्स और चैमसंग अलक्सी 52 का स्पीड टेस्ट कैमरा अपमेरजन और फुल कंबैरजन भी जल्दी ही लाने वाला हूं अगले तीन-चार दिन में तो स्टे टून रही है मेरे चैनल से और मेरा नाम है वदसल और मैं आप से मिलता हूं अपनी नेक्स्ट वीडियो में